मोर बल है, मोर जमाना कहूँ में के जमाना है। यह बिटिया कहूँ में के ही। भरे मैदान में कैसा हुआ लड़का के साथ चिपक के बैठी। नहीं जानत रहे ना कि यह में के शहर है। ऐसे अच्छा तो हमारा गाँव में है। यह सब तो नहीं है हमारे गाँव में। अय्या रहती हूँ हमारे बिल्डिंग में है। जाऊँ हाल कराए।
हाय जानू।
हेलो।
जानू, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। कम से कम एक घंटे हो गए। तुम इतनी देर से क्यों आई?
अरे मैं क्या बताऊँ, मेरी मम्मी मुझे रोक ली थी, इसीलिए मैं लेट हो गई।
चलो इसी टेबल में बैठते हैं और ढेर सारी बातें करते हैं।
हाँ ठीक है, चलो बैठो।
जानू, तुम इतना ही इंतज़ार कराओगी हमेशा, जितना आज इंतज़ार कराई हो।
नहीं यार, आज मैं मैं देर से आई हूँ, हमेशा थोड़ी देर से आऊँगी।
पर जानू, तुम्हें पता है ना कि मुझे तुम्हारे बिना कुछ अच्छा नहीं लगता है। मैं तो इस समय रात में सो भी नहीं पाता हूँ।
यार मेरा भी तो वही हाल है, मेरा मैं भी तो रात में सो नहीं पाती हूँ। तुम मेरा नंबर ले लो या अपना नंबर दे दो, कम से कम रात में बात तो हुआ करेगी।
जानू, मैंने कभी नहीं सोचा था कि दो दिन में ही इतना ज़्यादा हम दोनों करीब आ जाएँगे।
हाँ तुम सही कह रहे हो, लेकिन यहाँ बीच रोड में पार्क में मिलना भी तो अच्छा नहीं है, कोई देख लेगा तो क्या कहेगा।
कहेगा जो कहेगा, मुझे इस बात की कोई फ़िक्र नहीं है।
लेकिन अगर मेरी मम्मी को पता चल गया ना तो मेरी मम्मी बहुत खतरनाक है, मुझे घर से बाहर निकलने भी नहीं देंगी।
तो फिर कैसे मिले हम?
मैं क्या बताऊँ कैसे मिले हम।
अच्छा जानू, चलो मैं चलता हूँ। बाय।
ठीक है बाय, फिर फ़ोन में बात करेंगे रात में। बल है रे गजब होएगा, रास लीला रचाए के अपने अपने घरे। नमस्ते माँ जी, हम यहीं इसी बिल्डिंग में रहते हैं, आपको काफ़ी टाइम से देख रहे हैं तो हम सोचे आपसे मिल आते हैं। हाँ बिटिया, कुछ समय से यहाँ लड़का पुतहू के लगे आयन हैं तो रही रहन है। हाँ हम लोगों ने सोचा कि चलिए आपसे मिल आते हैं। ठीक आ गए हैं बहनी हरे, हम वैसे यहाँ बैठे बैठे परेशान हो जाई थे, लड़का बच्चा चले जाते हैं ऑफिस अकेले पड़ जाई थे। आज तक पुतहू हो गए ही कहाँ, आज घर में अकेले ना रहन। आपको हमने पहली बार यहाँ देखा है, पहले तो आप कभी नहीं आती थी। हाँ हम गाँव में रहत रहन हैं, अब ये समय हो गया आ गए हैं। और बहन जी आप गांव के बारे में बताइए, गांव में क्या कैसा है? हाँ यह गांव में सब ठीक है, गांव में हमारे एक लड़का पुतहू रहत हैं।
रवि के बब्बा वहाँ रहा थे। होई हम यहाँ हैं। अब घर में तो कहूँ है नहीं कि चाय साय पिया देत। हम कर नहीं पाई तहन यहाँ के गैस वैस में खाए वो का बनावत हमसे नहीं बने। बहन आपके पोते ने तो किसी लड़की को भगा के शादी कर लिया है। हाँ हमें पता चला कि उसने बिना बताए शादी कर ली। तो यह पंचायत करे आया है, यह हमका बिल्कुल पसंद नहीं आ। का ज़रूर की सी, लेकिन वो बिटिया बहुत अच्छी है। हाँ आंटी सही बोल रही हैं, लड़की अच्छी होनी चाहिए, शादी चाहे जैसे भी हो। ठीक है, है सही बात है। हमने सोचा कि आज चलेंगे तो आपकी बहू से भी मिलेंगे, तो आज वो है ही नहीं है। बैठत बैठत जा, कुछ देर में आवत हुई। ले हदा आ गए हमारा मधु। बिटिया इन लोगन से मिल, ये यहीं थे पड़ोस में रहती हैं।
नमस्ते दादी जी, नमस्ते आंटी।
बिटिया इन लोगन के लाने चाय बना दे और कुछ नाश्ता भिजा दे, ये तो से मिले आई हैं।
जी दादी जी, अभी भेजाती हूँ। दादी आप यहाँ? मैं चाय बनाने जा ही रही थी, मैं सोचा पहले कि कुछ नाश्ता दे देती हूँ।
हम यह तो बतावे आए रहन हैं, इनका पता नहीं है, इनका कुछ न दी है। यहाँ पंचायत करे आई हैं, अय्या हमका पसंद नहीं है बिल्कुल।
लेकिन दादी क्यों आप ऐसा क्यों बोल रही हैं? हमारे घर कोई आया है तो उसे चाय नाश्ता तो देना चाहिए ना।
अरे कोई को आई ये लुच्ची, अरे यहाँ पंचायत करे आई हैं, हमारे घर के बुराई करे आई हैं।
क्यों दादी, क्या हुआ? ऐसा क्या कह दिया उन्होंने?
अरे बेटा, हमारे लड़का पुताऊ के बुराई हमारे मुँह में कर रही हैं। हम अच्छा खासा हम जवाब वादा दिए हैं, ये हमका समझ के का रखे हैं।
आखिर ऐसा क्या कह दिया उन्होंने?
हो गया छोड़, बाकी छोड़ थे पहले के आए भरना नाश्ता वास्ता नहीं हो ही ना ठीक। कैसे गवारों जैसे बात कर रही थी, बोलने की तो कोई तमीज़ ही नहीं है। हाँ आंटी आप सही कह रही हैं, बात कैसे कर रही थी, हमारे यहाँ की बाई भी ऐसे बात नहीं करती है। इसकी अकड़ तो देखो, इसके पोते ने पता नहीं किस लड़की से शादी कर ली है और ये अकड़ दिखा रही है। और इसकी बहू को देखो, वहाँ से गई किचन में कि चाय लेके आती हूँ, बाहर निकली ही नहीं। संस्कार तो कोई है ही नहीं, कम से कम घर में कोई मेहमान आया है तो उसे चाय पानी तो पूछते हैं ना। सही बोल रही हो। और फिर उठ के बुढ़िया भी चली गई वहीं। चलो भाई अपने अपने घर चलते हैं।
पता नहीं क्या हुआ, वो आंटी लोग पता नहीं दादी को क्या बोली, ऐसा व्यवहार क्यों किया दादी ने?
क्या हुआ मधु, तुम अपने आप से बात क्यों कर रही हो? और माँ कहाँ है?
माँ वो दादी अपने कमरे में होंगी।
क्या हुआ? कोई आया था क्या घर में?
हाँ माँ, पड़ोस की कुछ आंटियाँ आई हुई थी।
तो क्या हुआ? तुम चाय नाश्ता दी उन्हें?
नहीं माँ, कुछ नहीं दिया।
क्यों? ऐसा क्यों किया तुमने? क्या सोच रही होगी वो तुम्हारे बारे में कि कैसी लड़की है, चाय भी नहीं पिलाई उन्हें।
हाँ माँ, लेकिन दादी ने मना कर दिया।
माँ ने मना कर दिया। लेकिन उन्होंने ऐसा क्यों किया?
पता नहीं, दादी ने पहले बोला कि किचन में जाके कुछ चाय नाश्ता लेके आओ और फिर वो खुद ही यहाँ आ गई और बहुत गुस्से में लग रही थी और उन्होंने बोला कि इन लोगों को चाय नाश्ता मत देना।
ऐसा क्या हो गया कि दादी को गुस्सा आ गया? चलो मैं देखती हूँ। माँ, क्या हुआ? आप अभी से लेट क्यों गई? कुछ नहीं रे। हो गया बैठे बैठे थक गए रहन तो पहुड़ रहन। आज ठंडा तो बहुत है। हाँ माँ, लेकिन मधु ने कहा कि पड़ोस की कुछ औरतें आई थी और आपने उन्हें चाय भी नहीं देने दिया। ऐसा क्यों किया आपने? अरे कुछ नहीं। हो नहीं मन पड़ा, नहीं दिहन। लेकिन माँ, कुछ बात तो हुई होगी। हाँ रे, वो लुच्ची है रे। मधु के बारे में कुछ गलत सलत बोलत रही, रवि के बारे में बोलत रही, वह हमसे बर्दाश्त नहीं था तो उनका हम अच्छा खासा जवाब दे दिहन। नहीं दिहन चाय पत्ती। कहूँ मैं के तो पड़ोस है। ये सब आई रही हैं यहाँ घूमे, ये पड़ोसी आई, आया के बुराई करत रही हैं। एक ठे वो बिटिया जो कल आई रही है, शक्कर माँ गए, वो आज हम सवेरे दिखेन तो टेबल में बाहर बैठे एक लड़का से चिपकी रही है। अरे माँ, आपको क्या करना है? जाने दीजिए इन सब। खाना बन रहा है तो खा लीजिए और आराम करिए। कितनी अच्छी अच्छी ठंडी ठंडी हवा चल रही है। क्या हुआ? तुम इतनी रात में मुझे क्यों बुलाया बाहर? मैं कितनी मुश्किल से बाहर आई हूँ।
अरे वो तुमसे मिलना था ना, इसीलिए बुलाया था।
तुम समझ क्यों नहीं रहे हो? अगर मेरे परिवार वाले देख लिए तो बहुत मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए।
अरे कोई ना देखेगा, इतनी रात में किसको फ़िक्र है कि वो बाहर घूमने आएगा।
तुम समझते क्यों नहीं हो? मैं तुमसे बार बार नहीं मिल सकती। चलो जाओ तुम, मैं भी जाती हूँ सोने।
ठीक है, मैं चलता हूँ। तुमसे मिल लिया, तुम्हें देख लिया, इससे ज़्यादा मुझे क्या चाहिए।
मोर बल है, गजब होएगा। यह बिटिया आधी रात के कैसा कैसे मिला थी। माँ, क्या हुआ? आप यहाँ क्यों खड़ी हैं इतनी ठंड में? अरे का बताई, देख लेते हैं अपने मोहल्ला के हाल। वो बिटिया का देख कैसा आधी रात के वो लड़का से मिले आई है, कैसा चिपक चिपक के बात कर रही है। अरे माँ, आप क्यों परेशान हो रही हैं? जाने दीजिए, यहाँ सब ऐसे ही चलता रहता है।